साथियों नमस्कार, मैं हूं नीरज पटेल और आप देख रहे हैं नेशनल जनमत। लोकसभा चुनाव के कैंपेन में लगातार बाबा साहब की तस्वीरों को लहराने वाले, संविधान हाथ में लेकर के टहलने वाले, PDA यानी कि पिछड़ा दलित अल्पसंख्यक का नारा देने वाले, इसके अलावा पूरे चुनाव में आरक्षण खतरे में है और पिछड़े दलितों के अधिकार छीने जा रहे हैं, इन तमाम चीजों का राग अलापने वाले समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने उत्तर प्रदेश में सैंतीस सीटें जीतने के बाद उत्तर प्रदेश विधानसभा में पहली बार पदाधिकारियों के नाम की घोषणा की और उसमें ही उनका PDA धुआं धुआं हो गया। नीचे के तीन पदों पर पी और ए का ध्यान जरूर रखा गया, लेकिन चार पदों में डी यानी कि दलित पूरी तरीके से गायब हो गया। दलित गायब होने से भी बड़ी बात कि पहले सबसे महत्वपूर्ण पद पर यानी कि स्वयं अखिलेश यादव जिस पद पर थे, इसका मतलब पार्टी में उस समय उससे बड़ा कोई और पद हो नहीं सकता था, क्योंकि अगर अखिलेश यादव चुनाव जीतेंगे तो मुख्यमंत्री बनेंगे, चुनाव हार जाएंगे तो नेता प्रतिपक्ष की कुर्सी पर बैठेंगे। मगर विधानसभा छोड़ करके लोकसभा पहुंचे हैं तो सबकी निगाह टिकी थी कि बदले हुए अखिलेश यादव क्या वास्तव में किसी पिछड़े या दलित समाज के व्यक्ति को नेता प्रतिपक्ष का पद देंगे। लेकिन अखिलेश यादव जी ने साबित कर दिया कि वो ब्राह्मणवाद के चंगुल से निकल ही नहीं सकते, चाहे वो बाबा साहब की तस्वीरें लहराएं, चाहे संविधान हाथ में लेकर के टहलें। नेता प्रतिपक्ष के पद के लिए इंद्रजीत सरोज और रामअचल राजभर के नाम तमाम लोग चला रहे थे, लेकिन नाम की घोषणा हुई माता प्रसाद पांडे की। वही माता प्रसाद पांडे जो समाजवादी पार्टी में तमाम महत्वपूर्ण पदों पर मलाई खा चुके हैं, विधानसभा के दो बार अध्यक्ष भी रहे हैं, मंत्री भी रहे हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात कि विधानसभा अध्यक्ष रहते हुए सचिवालय में जो भर्तियां करवाई थीं उसमें ठोक करके ब्राह्मणवाद नजर आ रहा था। इसके अलावा सिद्धार्थनगर में जो सिद्धार्थ विश्वविद्यालय है उसमें लाइन से ब्राह्मण असिस्टेंट प्रोफेसर की नियुक्तियां करवा दी थी। अब वही ब्राह्मण शिरोमणि माता प्रसाद पांडे को अखिलेश यादव ने तमाम पिछड़े दलित विधायकों के सर पर बैठाल दिया है। नेशनल जनमत केवल विरोध करने के लिए विरोध नहीं करता है, बल्कि आंकड़े बताते हैं कि अखिलेश यादव का यह निर्णय न सिर्फ पूरी तरीके से PDA विरोधी है, बल्कि जिस जनता ने उनको विधानसभा और लोकसभा में वोट दिया है उनके साथ विश्वासघात और धोखा है। कैसे? विधानसभा में अखिलेश यादव यानी कि समाजवादी पार्टी के 111 विधायक जीत करके आए, जिसमें ब्राह्मण विधायक महज जीत करके आए पांच, उसमें भी राज्यसभा चुनाव में तीन ब्राह्मण विधायक क्रॉस वोटिंग कर चुके हैं, मनोज पांडे, राकेश पांडे, विनोद चतुर्वेदी। यानी कि मौजूदा समय में समाजवादी पार्टी के पास महज दो ब्राह्मण विधायक हैं और लोकसभा चुनाव में महज एक सांसद सनातन पांडे जीते हैं। ऐसे में 111 में से दो विधायकों वाले और एक सांसद वाले ब्राह्मण समाज को सदन का विपक्ष का सबसे महत्वपूर्ण पद नेता प्रतिपक्ष थमा दिया गया है। जबकि अगर आंकड़ों के हिसाब से देखें तो इस पद पर पहला अधिकार बनता था किसी मुस्लिम विधायक का, क्योंकि 111 में से 32 विधायक मुस्लिम बने हैं, जबकि चार सांसद इस बार मुस्लिम चुन करके आए हैं। दूसरे नंबर पर अधिकार बनता था यादव समाज का, जिसके 111 में 24 विधायक चुन करके आए थे और इस बार पांच सांसद बने हैं। हालांकि अखिलेश जी ने अपने परिवार के अलावा किसी यादव को इस लायक नहीं समझा कि उसको संसद में पहुंचाया जाए। पांचों यादव अपने परिवार के ही लोग संसद में चुन करके भिजवा दिए हैं। तीसरे नंबर पर अधिकार बनता था कुर्मी समाज का, जिसके तेरह विधायक बने थे और अब सात सांसद चुन करके आए हैं। चौथे नंबर पर अधिकार बनता है पासी समाज का, जिसके आठ विधायक चुन करके आए थे और अब लोकसभा में पांच सांसद चुन करके आए हैं। पांचवें नंबर पर अधिकार बनता था जाटव समाज का, जिसके दस विधायक चुन करके आए थे और अब लोकसभा में दो सांसद चुन करके आए हैं। इन सबको धता बताते हुए दो विधायकों वाले एक सांसद वाले ब्राह्मण समाज को नेता प्रतिपक्ष का पद थमा दिया है, जिसको कैबिनेट मंत्री का दर्जा और तमाम सुविधाएं प्राप्त होती हैं। वहीं PDA का झुंझुना देने के लिए महबूब अली जी को अधिष्ठाता मंडल विधानसभा बनाया है, कमाल अख्तर को मुख्य सचेतक विधानसभा बनाया है और कुर्मी समाज से आने वाले डॉक्टर आर के वर्मा जो तीसरी बार विधायक हैं, उनको विधानसभा में उप सचेतक बनाया है। इन तीनों पदों पर नियुक्तियों को नेशनल जनमत बिल्कुल ठीक मानता है, लेकिन PDA में डी कहां गायब हो गया और ब्राह्मण कहां से आ गया? नेशनल जनमत ये कतई नहीं चाहता कि किसी पार्टी में किसी समाज की आप पूरी तरीके से उपेक्षा कर दें, मगर आंकड़े विधानसभा और लोकसभा चुनाव के कहां कहते हैं कि इस समाज से आने वाले किसी व्यक्ति को इतने महत्वपूर्ण पद पर बैठा लें। मतलब वोट कहीं से लेंगे, किसी और मुद्दों के आधार पर लेंगे और अपनी मर्जी और रंगबाजी के हिसाब से किसी भी समाज के व्यक्ति को पद दे देंगे, ये ज्यादा दिन चलने वाला नहीं है। लोकसभा चुनाव से पहले आरक्षण का खतरा दिखाकर, संविधान दिखाकर, बाबा साहब की तस्वीर दिखाकर, जातिवार जनगणना जैसे तमाम सारे मुद्दों को उठा करके आप उत्तर प्रदेश में जीतने में सफल हो गए। लेकिन याद रखिए कि अगर संसद और विधानसभा में ये लड़ाई पुरजोर तरीके से दिखाई नहीं दी, ये मुद्दे महज पॉलिटिकल स्टंट बन करके रह गए, तो कांठ की हांडी बार-बार नहीं चढ़ती। देखते रहिए नेशनल जनमत, जागरूक और सजग बने रहिए। जय विज्ञान, जय संविधान, जय लोकतंत्र। धन्यवाद।